तो आज हम लोग अपने किचन में बनाने जा रहे हैं धोकला बहुत ही आसान तरीके से बिल्कुल सबसे आसान तरीके से आज हम बनाएंगे धोकला तो चलिए देखते अपनी रेसिपी हेलो अब्रिवन मैं निलू स्वागत करती हूँ आप सब अपने चैनल लिविस क्रेटिविटीग में तो धोकला बनाने के लिए सबसे पहले हम बेटर लगा लेते हैं तो यहाँ पर हम एक बड़ा सबावल लेंगे यहाँ पर मैंने डेर कप बेसन लिया है और साथ में हम यहा समच नमक एड़ किया हाफ टेस्पून मैंने हल्दी एड़ किया हल्दी से कलर बहुत सुंदर आएगा और थोड़ा सा मैंने इसमें चीनी एड़ किया है इतने से चीनी से मीठान नहीं होगा बट इसके टेस्ट को बैलन्स करने के लिए में आप थोड़ा से चीनी डालेंग और साथ में मैंने टू टेबल इस्पून के करीब इसमें ओयल डाला है क्योंकि बेसन हमारा भो ड्राइ होता है तो थोड़ा सगर आप ओयल एड़ करेंगे तो यह बहुत मॉस्टराइज रहेगा वर साथ मैंने एक तीहाई कप इसमें दही एड़ किया दही के साथ मैंने हाफ कप के करीब पानी एड़ किया पानी हम रिक्वार्मेंट के अनुसार देंगे जितना लगेगा उसके अकोर्डिंग ही देना है और इसमें थोरा थोरा करके पानी डालते ही वह आप बिल्कुल अच्छा सा बेटर लगा ले ताकि एक भी गुठलिया ना रहे आप एक ही डार फट बना सकेंगे बिल्कुल घर के चीजों से ही बनेगा तो यह बहुत आसान रेसिपी है एक नएक बार आप जरूर ट्राइ करें और यह अभी मेरा बेटर थोरा सा गाढ़ा लग रहा है तो दो चम्मस के करीब और पानी एड़ करके हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और क्यूंकि मैंने इसमें सूजी एड़ किया है तो हम इस बेटर को दस मिनट के लिए थोड़ा सा रेस्ट होने में रखेंगे तो बेटर हमने ना ज्यादा पतला किया है ना ही ज्यादा गाढ़ा किया है तो अब हम इसे रेस्ट में रख देते हैं कि 10 मिनट हो चुके हैं तो हम जिस भी बरतन में हमें इसे इस्टीम करना है हम उस बरतन को पहले थोड़ा सा ओइल लगा के ग्रीस कर लेतें तो मैंने यहां पर एलमुनियोन का टिम लिया है आपके पास अगर ट्रे हो तो आप ट्रे ले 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 तो यह देख सकते हैं हमारा बे बेटर नहीं रखना है यह हमारा बेटर अच्छे से लग चुका है अगर आप चाहे तो इस टाइम पर इसमें थोड़ा सा हरी मीर्च थोड़ा सा अधरक भी एड़ कर सकते हैं बट मैं इसे बहुत सिंपल बना रही हूं बिल्कुल सिंपल बना रही हूं तो हम इसमें कुछ भ थोड़ा सा खावा सोडा यानि बेकिंग सोडा एड़ कर ले और थोड़ा बेकिंग पाउडर एड़ कर ले उससे भी हो जाएगा यहां मैंने इनो का यूज किया है और इनो के ऊपर हम थोड़ा सा पानी डालेंगे इनो के ऊपर जब आप पानी डालेंगे थोड़ा साथ इ इस्टेम करने वाले बरतन में डाल लेंगे जब तक मैं हमें दर बेटर लगा रहा है दूसरी तरफ मैंने इस्टेम बनने के लिए भी रख दिया है एक बड़े से पतीले में तो यहां देख सकते हैं मैंने बड़ा सा पतीला लिया है इसमें पानी को एड़ करके मैंने इस्ट तक हमारा धोकला रेड़ी हो रहा है तब तक हम निबू पानी रेड़ी कर लेते हैं, यहां पे मैंने 4 बड़े चम्मध चीनी डाला है, और इसमें मैंने 2 निबू का रस अड़ किया है, और हम इसमें पूरा एक गलास निबू पानी बनाएंगे, आप धोकले में जैसा करें यहां पर मैं तीखा मीठा खटा बिल्कुल एक इकवल दूंगी तो इसे हम पाचवर कर रख देते हैं ताकि यह अच्छे से पिघल जाए तो इधर हमारा ढोकला 15 मिनट हो चुका है दस मिनट में एक बाच चेक कर लिया था तो उस वक्त नहीं हुआ था तो फिर से मैंने इसे ढग दिया अब हमारा ढोकला देख सकते हैं कितना अच्छा फूल कर ऊपर तक आया है हमारा ढोकला रेडी है अब हम इसे बिल्कुल गरम गरम आपको नहीं पलटना है उसे ठंडा होने देते हैं तब तक हम तरका रेडी कर लेते हैं तो यहाँ पर मैंने एक कराई में थोड़ा सा ओयल एड किया है ओयल में हम थोड़ा सा डालेंगे मस्टर्ड और थोड़ से हरी मिर्स यहाँ पर मैंन आप अगर पानी इस तरके में निम्बू पानी को एड़ करके से अच्छे से बॉयल करेंगे तो पानी के अंदर खटा मीठा फ्लेवर तो ही मिर्ची वाला तीखापन भी आ जाता है थोड़ा तरके का फ्लेवर मतलब बहुत ही अच्छा सा यह पानी रेड़ी हो जाता है इसल जरूर इसमें एड़ करके पानी को बॉयल करें असे एक से डिर मिनट लगता है इसे बॉयल करने में उसे ज्यादा बिल्कुल भी नहीं लगता है यह देख सकते हमारा पानी इच्छे से बॉयल हो चुका है कलर भी पानी का थोड़ा सा चेंज हो गया है अब हम इसे बंद कर बना है यह बहुत ही अच्छा बना है मैं इसे आपको पास से दिखाती है देख सकते हैं तो ढूगला इसी तरीके से बिल्कुल जालिदार होना चाहिए तब ही आपका परफेक्ट धोगला रेडी होगा बहुत ही अच्छा हमारा ढूगला रेडी हुआ है तो हम इसे अप डालनी है टेंसन न ले यह गिला नहीं होगा यह सारे पानी को अपने अंदर एब्जॉब कर लेता है तो हम इसे अच्छे से इसमें हर तरह से फैला कर इस रेडी किये हुए जूस को डाल देते हैं देख सकते हमारा ढोपले का लुक यह पानी आपको एक्ष्टा दिख रहा होगे साड़ा पानी इसके अंदर अच्छे से इवजॉर हो जाएगा आदे घंटे के बाद आपका ढोपला सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है आप इसे बनाए टेस्ट करें और मुझे बताए कि यह ढोपला कैसा बना है अगर आपको थोड़ा सा भी यह रेसिपी पसंद आए आप